नमस्कार साथियों, the education India में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आकाशगंगा क्या होता है। इससे पहले के वीडियो में हम जाने थे कि तारों की उत्पत्ति कैसे होती है। तो आकाशगंगा ब्रह्मांड में असंख्य तारों के समूह को क्या कहा जाता है? आकाशगंगा कहा जाता है। आकाशगंगा का निर्माण आज से बारह बिलियन वर्ष पहले हुआ था। आकाशगंगा का जो आकार है वो स्पाइरल होता है, यानी कि इसमें बहुत सारे तारे अट सकते हैं। पर ब्रह्मांड में लगभग सौ अरब आकाशगंगा है। कितना? सौ अरब आकाशगंगा है। और प्रत्येक आकाशगंगा में सौ अरब तारे हैं, तारे यानी कि स्टार है। अब ये जो आकाशगंगा है इसमें से बहु ब्रह्मांड में तो बहुत सारे आकाशगंगा है, इसमें से एक ऐसा आकाशगंगा है जो जिसमें सूर्य है, जिसका नाम है क्या? तो मंदाकिनी। मंदाकिनी इसी में हमारा क्या है? तो सूर्य है। मंदाकिनी में क्या है? तो हमारा सूर्य है। और इसी के बगल में सूर्य के सबसे नजदीकी तारा है प्रोक्सिमा सेंचुरी। सूर्य के सबसे दूरी वाला तारा को तारा मंडल बोला जाता है। क्या बोलेंगे? तारा मंडल। उसके पास आएंगे तो क्या है? तो नक्षत्र है। नक्षत्र कितने होते हैं? तो सत्ताईस होते हैं। और तारा मंडल कितना है? तो नवासी है। सबसे जो सबसे नामित तारा जो है वो है एक हाइड्रा। अब इन्हीं इसी सूर्य के बगल में जब आएंगे पास में तो यहाँ पे क्या पाया जाता है? तो सौर मंडल पाया जाता है। और इस सौर मंडल में क्या है? तो आठ ग्रह है। आठ ग्रह में यही हमारा, इसी में एक क्या होगा? हमारा पृथ्वी होगा। आगे देखते हैं कि अगर तीन तीन क्या तो तीन आकाश गंगाओं के समूह को क्लस्टर या सुपर क्लस्टर कहा जाता है। सूर्य जो है अपनी आकाशगंगा यानी कि मंदाकिनी का चक्कर जो है वह पच्चीस, सूर्य जो है अपनी मंदाकिनी का चक्कर पच्चीस करोड़ वर्ष में लगाता है। कितना? पच्चीस करोड़ वर्ष। जबकि यहाँ कितने स्पीड से चक्कर लगाता है? तो दो सौ पचास किलोमीटर पर सेकेंड के स्पीड से, यानी कि एक सेकेंड में यह कितना चल जाता होगा? दो सौ पचास किलोमीटर। फिर भी इसे इसका चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है? पच्चीस करोड़ वर्ष। यानी कि मंदाकिनी जो है यह बहुत ही बड़ा है, इसी कारण से सूर्य को क्या लगता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसका चक्कर लगाने में।
मंदाकिनी के सबसे नज़दीक में जो है वो कौन सा आकाशगंगा है? तो देवयानी। मंदाकिनी से सबसे नज़दीक में कौन है? देवयानी। देवयानी यहाँ क्या है? तो मंदाकिनी के सबसे नज़दीक है जो कि हमारे आकाशगंगा है। उसी आकाशगंगा में क्या है? हमारा सूर्य है। उसी में हमारा क्या है? तो तारामंडल है, उसी में नक्षत्र है और उसी में हमारा ग्रह भी है। देवयानी यहाँ से कितना दूर है इस आकाशगंगा? तो दो पॉइंट दो मिलियन वर्ष। आप लोग देखें कि ये ब्रह्मांड में क्या क्या हम लोग देख लिए, तो देख लिए क्या तारामंडल, उसके बाद मंदाकिनी, उसके बाद नक्षत्र, उसके बाद ग्रह। अगले दिन हम जानेंगे कि ग्रह क्या होता है और सौरमंडल क्या होता है। I hope कि ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।